आज की भागदौड़ भरी जिंदगी में हर प्राणी मानसिक शांति चाहता है और सफलता पाना चाहता है जीवन के हर पहलू में। आप सभी दर्शकों और श्रोताओं को इसी जिज्ञासा को शांत करने और इच्छा की पूर्ति करने के लिए हम टैरो कार्ड, यंत्र मंत्र, भविष्य फल और ज्योतिष को लेकर ज्योतिष जगत के विख्यात आचार्य पी खुराना की शिष्या सुश्री ShilpaDDhar ज्योतिष विद्या के भिन्न विषयों पर हर रविवार मुंबई से यह कार्यक्रम अर्थ प्रकाश मीडिया ग्रुप के लिए विशेष रूप से देने जा रही हैं। इस कार्यक्रम के बारे में कृपया अपनी राय दें, वीडियो को लाइक करें व बेल का बटन दबाएं और शेयर अवश्य करें।
Hello and welcome by Astro ShilpaDDhar, सिर्फ और सिर्फ आपकी खुशियों की हम सफर। आँखें बहुत ही कीमती तोहफा, बहुत ही कीमती उपहार प्रभु की तरफ से, ईश्वर की तरफ से हम सबको दिया जाता है। और आँखों का लालन पालन पोषण करना हम सबका कर्तव्य बनता है, क्योंकि आँखें ही हैं जो हमें इतनी सुंदर दुनिया जो है उसका नज़ारा करवाती है, सुंदर सुंदर दृश्य दिख-, दृश्य दिखाती है, सुंदर लोगों से मिलवाती है। परंतु कई बार ऐसा होता है कि हमें आँखों की पीड़ा से गुजरना पड़ता है, आँखों के रोगों से गुजरना पड़ता है। इसका क्या कारण है ज्योतिष दृष्टिकोण से? सूर्य जब हमारी कुंडली में नीच का होता है, यानी कि छठे घर में या आठवें घर में होता है, या सूर्य पे किसी भी मेलेफिक प्लैनेट की दृष्टि होती है, राहु की दृष्टि होती है, शनि की दृष्टि होती है, तो अक्सर हमारी आँखों में जलन हो सकती है, आँखों से पानी आ सकता है, आँखों का रोग हो सकता है, हमें देखने में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, स्पेक्टिकल्स यूज करनी पड़ सकती हैं, आँखें कमजोर भी हो सकती हैं, आँखों में दर्द भी हो सकता है। परंतु इसके उपाय, जब हम उपाय की बात करें तो इसके क्या उपाय हैं? सबसे पहले तो सुबह सुबह आप जब भी सूर्य को जल चढ़ाएँ, पानी में से सूर्य की किरणों को देखें, यानी कि सूर्य को पानी देते हुए पानी के बीचों बीच से आप सूर्य की किरणों को देखेंगे, उससे आपकी आँखों की जो देखने की दृष्टि है वो मजबूत हो जाती है। सोने से पूर्व अपनी आँखों को अवश्य धोएँ, ताकि दिन भर की जो धूल है, मिट्टी है, पोल्यूशन है, आपकी आँखों से साफ हो जाए, क्योंकि कई लोगों की आँखें सेंसिटिव भी होती हैं, तो आँखों को क्लीन करके सोना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नंगे पांव घास पे रोजाना चले, नंगे पांव घास पे रोजाना चलने से ये माना जाता है कि आँखों की दृष्टि जो है तेज हो जाती है, क्योंकि हमारे पैरों में हमारे शरीर के हर अंग का जो है सूत्र छुपा रहता है। तो नंगे पांव घास पे चलने से हमारी आँखों की जो दृष्टि है वो मजबूत हो जाती है। और अगर हो सके तो रोजाना सूर्य उदय से पहले अपनी नींद खोलें, सूर्य उदय से पहले नींद से उठें, ताकि जब आप नींद से उठे उसके बाद आप सूर्य उदय जो है उसके दर्शन कर सकें।
तो आज की जो इंक्वायरी है, बहुत सारी इंक्वायरीज मेरे पास आती हैं, बहुत सारे लोग प्रश्न पूछते हैं, चिट सिस्टम के द्वारा, लकी ड्रॉ के द्वारा हम एक चिट खोलते हैं। आज की इंक्वायरी है स्वाति जी की, जो रहने वाली है गुड़गांव से। इनका प्रश्न है कि इनकी शादी कब होगी। हर लड़की की तरह एक ही प्रश्न है इनका कि इनकी शादी कब होगी। तो मैं आपको बता दूं स्वाति जी, जो गुड़गांव की रहने वाली हैं, कि आपकी कुंडली में शुक्र प्रवेश कर रहा है 2021 की फरवरी में और आपकी शादी का योग फरवरी के बाद ही बनेगा। आप कितना भी प्रयास करें, कितनी भी कोशिश करें, फरवरी से पहले आप शांत रहिए, पेशेंट रहिए। अगर आपकी बातचीत भी किसी से चल रही है तो धैर्य रखिए, गुस्सा मत करिए, क्रोध पे नियंत्रण रखिए, क्योंकि फरवरी के बाद ही, फरवरी के पश्चात ही आपका समय अनुकूल है और समय आपका साथ देगा। और हमें अक्सर कर्म तब करना चाहिए जब समय हमारा साथ दे। तो समय आपका जो शादी का कर्मकांड है उसका जो समय है आपका साथ देगा फरवरी 2021 के बाद, और ये समय आपका रहेगा दो साल के लिए। तो सितारे आपका साथ देंगे, ग्रह नक्षत्र आपका साथ देंगे, समय आपका साथ देगा। आप पे निर्भर करता है कि आप शादी करें या ना करें। इसी के साथ मुझे इजाजत दीजिए, मैं हूं आप सबकी अपनी एस्ट्रो ShilpaDDhar, आपकी खुशियों की, सिर्फ और सिर्फ आपकी खुशियों की हम सफर। Keep watching, keep supporting.
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।